अपने सभी दर्शकों का आज के इस कार्यक्रम में स्वागत है। और आज के इस कार्यक्रम में हम अपने एक बहुत दिव्य और भारत को शक्तिशाली बनाने वाले, देश को एकीकरण करने वाले परम आदरणीय महापुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल के बारे में हम आपको बताएंगे। और आज के दिन हम उनके महान कार्यों को भी याद करेंगे। एक ऐसे महापुरुष को हमें याद करने का मौका मिल रहा है जिनके नाम से पूरा विश्व विश्व एकीकरण दिवस मनाया जा रहा है और भारत की एकता को, भारत की अखंडता को अपने देश की, अपने देश की एकता की, एकता की भावना से ले रहा हूं। तो उस महापुरुष को याद करते हुए मैं अपार हर्ष हो रहा है। और आज के दिन उनका जन्म गुजरात प्रांत के नडियाड में हुआ था और उनके पिताजी झवेर भाई पटेल जी थे और उस महापुरुष की दो संतानें थी जिनका नाम मणिबेन और डाह्या भाई पटेल था। तो मणिबेन इनकी पुत्री थी जिन्होंने आज़ादी, देश की आज़ादी में भी और उसके बाद भी सरदार पटेल के साथ कंधे से कंधा मिलाकर काम किया था और उनका भी इस देश के विकास में बहुत महान योगदान है। तो ऐसे महापुरुष को हमारा कोटिशः और बारंबार नमन। और जिनके नाम पर और विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा अभी तक है, वो एक सौ बयासी मीटर की वह प्रतिमा आज भारत का नाम विदेशों में भी ऊंचा कर रही है। तो ऐसे महान पुरुष जिनको सन उन्नीस सौ इक्यानवे में देश के सर्वोच्च भारत रत्न पुरस्कार से नवाजा गया, उनकी जो विशेष योगदान है उसकी हम चर्चा करेंगे कि देश में पाँच सौ पाँच बासठ रियासतें थी उस समय, अप्रॉक्सीमेट पाँच सौ पैंसठ, पाँच सौ बासठ ऐसे ही काउंट किया जाता है। तो इतने रियासतों को एक करने का श्रेय और देश के लिए जो उन्होंने स्वतंत्रता के बाद भी काम किए हैं वह सदैव अग्रिम पंक्ति के नेताओं में, महापुरुषों में स्थापित करने के लिए पर्याप्त है। सरदार पटेल कहा जाता है कि एक बार वो है अपनी वकालत कर रहे थे और तभी उनको एक तार मिला। वो तार पढ़ करके उन्होंने अपने जेब में रख लिया और अपने मुकदमे की बहस करते रहे। तभी पता चला, जब ये बहस समाप्त हुई तो लोगों को पता चला कि आज उनकी पत्नी इस दुनिया में नहीं रही। तो लोगों को बड़ा घोर आश्चर्य हुआ। उन्होंने ऐसे महापुरुष के बारे में आश्चर्य भी प्रकट किया और सब लोग आश्चर्यचकित थे। लोगों ने पूछा ऐसा आपने क्यों क्यों? उन्होंने कहा कि जिस काम के लिए मैंने अपने वकील से, मुवक्किल से फीस लिया था उसका कर्तव्य निर्वहन करना मेरा धर्म था, इसलिए मैंने वो किया। अब मैं अपनी पत्नी के प्रति अपने कर्तव्यों का निर्वहन करूंगा। तो ऐसे महान पुरुष थे।
और बारदोली और खेड़ा आंदोलन में उन्होंने इतनी सक्रियता से काम किया था कि वहाँ की महिलाओं और जनता ने उन्हें सरदार नाम से विभूषित किया। तब से उनका नाम सरदार वल्लभ भाई पटेल हो गया। जब देश आज़ाद होने को हुआ तो अंग्रेजों ने हर रियासत को स्वतंत्रता प्रदान कर दी कि आप चाहें तो भारत में मिले अथवा स्वतंत्र रह सकते हैं। उस समय उस देश के उस कठिन दौर में बीपी मेनन के साथ मिलकर के सरदार पटेल ने सभी राजाओं को एक कॉन्फ्रेंस किया और उसमें समझाया, फिर सबको व्यक्तिगत रूप से समझा करके देश की पांच सौ बासठ रियासतों को एकीकरण का पूरा काम किया। तीन रियासतें रह गई जिसमें जूनागढ़, हैदराबाद और जम्मू कश्मीर था। जूनागढ़ सौराष्ट्र में गुजरात प्रांत में ही था और वहाँ का जो शासक था वह नवाब जो थे वह पाकिस्तान में जाना चाह रहे थे, लेकिन सरदार पटेल ने अपनी सूझबूझ से जूनागढ़ को अपने अंदर में किया और देश की आज़ादी के एक साल बाद हैदराबाद को पुलिस कार्रवाई से भारत में मिला लिया। यह उनकी महानता थी। और कश्मीर के जो महाराजा हरि सिंह थे वह तत्काल कुछ निर्णय असमंजस की हालत में उन्होंने विलय पत्र पर हस्ताक्षर नहीं किया और अपनी स्वतंत्रता बनाए रखना चाहते। उसके दो कारण थे, उनकी अधिकांश जनता मुस्लिम थी, वह उस जनता को भी नहीं नाराज करना चाहते थे और स्वयं को भी एक राजा के रूप में स्थापित देख रहे थे। तो उनकी इस मंशा को माउंटबेटन ने भी समझाने का प्रयास किया कि आपकी स्वतंत्रता नहीं रह पाएगी, लेकिन वह नहीं समझे। और कुछ नेहरू जी की ऐसा इतिहासकार लिखते हैं कि उनकी दूरदर्शिता की कमी के कारण कश्मीर की समस्या रह गई और अगर पूरा पावर दिया गया होता सरदार पटेल जी को तो शायद यह समस्या न होती। और उन्नीस सौ सैंतालीस में ही पाकिस्तान ने अपरोक्ष रूप से अपनी सेनाओं को लगाकर कबायलियों को मिला करके जब आक्रमण किया तो वो उनकी सेना कश्मीर तक जब आ गई, श्रीनगर तक आ गई, तब जाकर के हरि सिंह ने विलय पत्र पर हस्ताक्षर किए और उस विलय पत्र के हस्ताक्षर के उपरांत भारत की सेना वायु जहाज़ों के द्वारा सीधा कश्मीर गई और वहाँ तुरंत उन्होंने जो कबायली और पाकिस्तान की सेना थी उसके साथ युद्ध शुरू किया। यह भी सरदार पटेल की विशेष सूझबूझ थी और वह सेना आजकल जो एलओसी कहते हैं वहाँ तक साल भर में उनको पीछे आ, हटाते हुए आगे बढ़ रही थी। तभी नेहरू जी को एक कहते हैं कि उन्हें शांत दूत बनने की इच्छा थी और वो अपने मामले को यूनो में ले गए और यूनो के चैप्टर संख्या सिक्स, दो होते हैं सिक्स और सेवन। सेवन में जो निर्णय आता है वो बाध्यकारी होता है और सिक्स में बाध्यकारी नहीं होता है। तो उसके तहत यूनो में ले गए और उन्होंने यथास्थित का आदेश दिया। तब से जो एलओसी है, लाइन ऑफ कंट्रोल है, और जो पाक पीओके है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है, वो दोनों बनी हुई है और वह समस्या आज हमारे देश के सामने है।
तो ऐसे सूझबूझ के धनी महापुरुष जिन्होंने अपने पूरे परिश्रम से और अपनी सूझबूझ से सभी रियासतों को एकीकृत किया, तो आज के दिन हम उस महापुरुष को इकतीस अक्टूबर जो उनका जन्मशती है, जन्म दिवस है, उसके दिन हम सब भारतवासियों को प्रातः स्मरणीय महापुरुष हैं, प्रतिदिन याद करना चाहिए। लेकिन आज के दिन हम उनको विशेष रूप से याद करते हैं। और उनकी जो निधन हुआ 15 दिसंबर 1950 ईस्वी को हृदयघात के रुकने के कारण, जिससे देश उनकी महान प्रतिभा का और आगे लाभ लेने में रह गया है। लेकिन हम सबको इस दिन विशेष शपथ लेनी चाहिए कि हम इस देश की एकता और अखंडता को अक्षुण्ण रखेंगे और देश के लिए ऐसा कोई काम नहीं करेंगे जो इसके विकास में, इसके प्रगति में अवरोधक होगा, और देश के निवासियों के लिए, उसकी उन्नति के लिए हमेशा शुभचिंतक बने रहेंगे और हर देशवासी हमारे भाई के रूप में काम करे, इसकी हमें मंगल कामना करनी चाहिए। तो हमारा देश भारत और पूरे विश्व में हम एक उन्नत के पथ पर अग्रसर हों, इसके लिए सबको ओम शांति और भारत माता की जय।